जिन जिनमें स्पेशली बच्चों को ये बताना चाहिए कि इस टाइम पे ये गुड टच और बैड टच क्या रिएक्शंस कर सकते हैं। तो फिर आप हमारे प्रोग्राम में कॉल भी कर सकते हैं अगर आपके साथ कोई ऐसा हादसा हुआ है या कुछ सीखना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं, तो प्लीज़ गो अहेड, क्योंकि आज इस पर बात करने के लिए हमारे पास मौजूद हैं डॉक्टर बिस्मा एजाज़, जो कि साइकोलॉजिस्ट हैं, ऑन सेट हमारे पास। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आने का।
My pleasure.
तो सबसे पहले तो मुझे बताइएगा ये गुड टच और बैड टच में अहम फ़र्क क्या है?
दोनों बिल्कुल डिफरेंट चीज़ें हैं फ़िज़ा। टच पहले तो जनरली अगर हम इसको एक्सप्लेन करें, टच is something जिसमें आप के साथ कोई भी ऑपोजिट जेंडर का या सेम जेंडर का किसी भी एज का पर्सन जो है फिजिकली इन कॉन्टैक्ट आता है।
हम्म
अब गुड टच और बैड टच जो है उसमें मेजर डिफरेंस ये है कि good touch is something which whenever happens तो आप प्रोटेक्टेड फील करते हैं, आप उस पर्सन की अपने साथ कंपनी सिक्योर्ड फील करते हैं, आप उसके टच को अप्रिशिएट कर रहे होते हैं, यानी आपकी बॉडी जो है वो उसको एक्सेप्ट कर रही होती है। जैसे आपके कंधे पे कोई थपकी देता ही देता है, आपको चेहरे पे जो है वो हाथ से ऐसे सहलाता है, ये वो टच है जो गुड टच है। लेकिन बैड टच जो है वो इटसेल्फ हमें इंस्टिंक्टिवली ही उसको फाइट बैक करने की जो एक ख्वाहिश होती है वो हमें अपने अंदर महसूस हो रही होती है। जैसे आपको कोई अनफेयर स्टेयर भी कर रहा हो, घूर रहा हो, तो ये भी एक तरह का ऐसा एक्सपीरियंस है जिससे आप अनकंफर्टेबल फील करते हैं।
हम्म
तो बेसिकली बैड टच वो चीज़ है जिसमें आपकी बॉडी पे कहीं पे भी किसी पे किसी भी हिस्से पे कोई भी पर्सन आपको इस तरीके से टच करे कि आप अनकंफर्टेबल फील करें, आप इनसिक्योर्ड फील करें and you don't want that person around. वो किसी भी तरह का टच हो सकता है, वो again patting on your cheek और पैटिंग ऑन your shoulder, वो किस तरह से किया जा रहा है, उसकी वाइब आपको कैसे महसूस हो रही है, वो बैड टच में आ जाता है। अब यूजुअली ये होता कैसे है और कौन इसके प्रेडिक्ट प्रेडिटर्स होते हैं? um, कोई भी पर्सन हो सकता है आपके सोशल सर्कल में, जैसे आपके ख़ानदान के लोग हो सकते हैं, आपके फ्रेंड सर्कल में लोग हो सकते हैं, आपकी प्रोफेशनल प्लेस पे लोग हो सकते हैं, जो कि आपको इस तरह के एक्सपीरियंस से गो थ्रू करवाते हैं। ज़्यादातर लोग जो जो यूथ शिकार होती है इसकी वो बच्चे हैं जो कि बहुत अर्ली एज बच्चे होते हैं, यानी कि दो साल, तीन साल, चार साल। और हम इसीलिए देखते हैं कि आए दिन हमें रेप केसेस जो हैं जो कि अर्ली बच्चों के साथ हो रहा होता है, जिसमें सेक्सुअल अब्यूज़ हो रहा है उनके साथ, उसके रिपोर्टेड केसेस पता चल रहे होते हैं। Because इसकी रीज़न ये है कि उन बच्चों के जो माँ बाप हैं वो उनको अवेयरनेस नहीं दे रहे होते कि हमें उस सिचुएशन में अपने आप को हैंडल कैसे करना और आइडेंटिफाई कैसे करना है कि that person who is touches touching us वो ठीक नीयत से कर रहा है या गलत नीयत से कर रहा है। So this is something which I explain about.
तो जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों को मौसर तरीके से कैसे बता सकते हैं, सिखा सकते हैं कि what is the good touch and bad touch?
दो इंपॉर्टेंट मीडियम्स हैं जो कि बच्चे की लाइफ में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। एक है पेरेंट्स और एक है उनके स्कूल्स। जैसे मैंने आपको बताया कि छोटी एज के बच्चे जो हैं उन्हीं को ज़्यादा एक्सपीरियंसेस गुड टच और बैड टच के एक्सपीरियंस करने पड़ते हैं। Good touch is obviously okay, but bad touch is that जिसको अवॉइड करना चाहिए। अब पेरेंट्स आमतौर पे शर्मिंदगी महसूस करते हैं इस किस्म की बात करते हुए जो कि थोड़ी सी प्राइवेट बात होती है, और वो बच्चों के साथ किसी लेवल पे भी, क्या एडोलेसेंट लेवल पे भी जब आ जाते हैं या मैच्योर हो जाते हैं, बारह साल, तेरह साल, सोलह साल तक के बच्चे जो हैं उनके साथ पेरेंट्स बातचीत नहीं करते, कहते जी हमें शर्म आती है। भाई जिस औलाद को आपने पैदा किया है उससे क्या शर्म है, और जिस औलाद जो औलाद आपसे पैदा हुई है उसको आपके साथ बात करते हुए किस चीज़ की शर्म है?
बिल्कुल सही बात कह रही हैं।
तो पेरेंट्स जो हैं मेरा ख्याल है वो तो परफेक्ट मीडियम होता है किसी भी बच्चे की फर्स्ट you know awareness का या नॉलेज का।
किस एज में हमें ये देना शुरू कर देना चाहिए उनको अवेयरनेस?
आ, आम तौर पे जो बच्चे हैं अर्ली एज में, वो दो या तीन साल तक के बच्चे जो हैं उनको भी अपने स्पेसिफिकली प्राइवेट पार्ट्स जो हैं उनके बारे में एक नो how होनी शुरू हो जाती है कि this is something which I should hide, ताकि ये भी वही उसी वजह से होता है कि बच्चे की ट्रेनिंग ही शुरू से इस तरीके से की जाए। और माँ बाप तो खैर चाहे लड़का है या लड़की, डेफिनेटली।
अब ये चाहे लड़का है या लड़की, बच्चे दोनों को ही बताना है।
तो मेरा ख्याल है जब उसको एक अवेयरनेस हो गई है अपनी बॉडी की, जिसमें उसको अपनी आइडेंटिफिकेशन का पता है, अपनी जेंडर का पता है, तो उसी एज में बच्चे के साथ माँ बाप जो हैं वो बहुत लाइट मोड में बच्चों की तरह समझाते हुए, ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत एडल्ट्स की तरह बात करें, आप उनको ये बता सकते बेटा if you are not comfortable with someone, अगर आपको कोई आंटी कोई अंकल अच्छे नहीं लगते तो आपने हमें बताना है, आपके साथ कोई ऐसे बैठता है जिससे आपको अच्छा नहीं लगता तो आपने हमें बताना है। और उससे पहले भी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि बच्चे को बता दें कि आपने किसी स्ट्रेंजर के साथ नहीं बैठना, आपने किसी स्ट्रेंजर के से कुछ लेके नहीं खाना। आप शुरू ही यहाँ से करेंगे तो उसको पता होगा कि कौन मेरा जानने वाला है और कौन मेरा जानने वाला, तो फिफ्टी परसेंट आप उसको वैसे ही सेव कर लेते हैं।
हम्म
प्लस पेरेंट्स को कहीं पे भी चाचा, ताया, फुफ्फो, फुफ्फा, लाइक किसी पे भी ब्लाइंड ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। ये मतलब it is very big thing, but हमारे कल्चर में ज़्यादातर प्रेडेटर्स आप देखते हो तो वो घर का ही बंदा होता है। तो पेरेंट्स का काम है अपने बच्चे की हिफाजत करना।
हम्म
आप बच्चों को बग़ैर सुपरविजन के किसी भी एक्सटेंडेड फैमिली मेम्बर के साथ मत भेजें, चाहे वो मेल है या वो फीमेल है, because ऐसे ही मौक़ों पे फ़ायदा उठाते हैं लोग।
हम्म। अच्छा, बच्चों को आजकल क्योंकि ट्रेंड में भी है, प्लेडेट के लिए भेजा जाता है दूसरे बच्चों के घरों में, जो स्कूल के उनके सारे स्टूडेंट्स होते हैं, सारे अपने फ्रेंड्स होते हैं।
हम्म
अब क्योंकि पेरेंट्स मोस्टली आपस में नहीं मिल रहे होते, मगर बच्चे जो हैं जब छुट्टियां आती हैं तो वो कहते हैं हमें प्लेडेट के लिए जाना है, ठीक है, और वो पूरा पूरा डे स्पेंड कर रहे होते हैं।
हम्म
अब वो बेटियों को भी भेजा जा रहा होता है, बेटों को भी भेजा जा रहा होता है, तो वहाँ पर तो ये चीज़ों का पता नहीं होता उस वक्त गुड टच बैड टच उनको।
आ, आ, मेरा ख्याल है फ़िज़ा, मैं तो जिस फैमिली से बिलोंग करती हूँ या मैंने जब अपना बचपन गुजारा तो we were not allowed to go anywhere. चलो वो तो एक टाइम बहुत पुराना था, लेकिन आज के दौर में भी पेरेंट्स जो हैं वो बच्चे को किसी और के साथ भी भेज के, किसी ड्राइवर के साथ भेज दिया या किसी फ्रेंड के घर भेज दिया, वो केयर फ्री हो जाते हैं, विच इज़ रॉन्ग. आपने अगर फ्रेंड्स के साथ उनका गेट टुगेदर भी करवाना है तो you should make sure that it is a secured and safe environment. अगर वो किसी फ्रेंड का घर भी है तो आप पहले उस घर में जाके देख चुके हो कि घर का माहौल कैसा है, उसके घर के रहने वाले लोगों के साथ आप मिल चुके हो। फिर भी मैं ये कहूँगी कि आप बिल्कुल लैक ऑफ सुपरविजन के साथ बिल्कुल अनअटेंडेड बच्चे को वहाँ पे मत भेजें।
ट्रू।
आपकी जब तक खुद ट्रस्ट बिल्डिंग ना हो।
अच्छा, आपने एक तो बताया कि दो साल की उम्र में पहले तो प्राइवेट पार्ट्स को जो है हाइड कैसे करना वो बताना समझाना शुरू कर देना चाहिए बच्चों।
जी।
उसके बाद ये जो गुड टच बैड टच है इसके बारे में प्रॉपर जो उनको काउंसलिंग करनी है वो किस एज में करनी है? क्योंकि अब तो स्कूल में भी हो रहा है, मगर एज क्राइटेरिया ज़रूर पूछना चाहूँगी।
आ, जैसे ही हाँ, अर्ली एज से ही, क्योंकि हमारी जो साइकोलॉजी है उसकी में ये फ़िलासफ़ी बेस्ड कॉन्सेप्ट है कि बचपन में जो बच्चे एक्सपीरियंसेस करते हैं उनका उनकी लाइफ पे आगे जाके एडल्ट लेवल पे बहुत सिवियर इफ़ेक्ट आता है। अब वो इफेक्ट, वो एक्सपीरियंसेस कैसे हैं, वो अच्छे हैं या बुरे हैं, the way it is going, इसी तरीके से उनकी एडल्ट पर्सनालिटी डेवलप होती है। आ, हमारी सोसाइटी में जो छोटे बच्चे हैं उनको बहुत बुरी तरह से अब्यूज़ किया जाता है, चाहे वो फिज़िकल है, इमोशनल है या इवन सेक्सुअल है, and they don't even are allowed to talk about it. वो इस पर बात भी नहीं कर सकते क्योंकि उनको पहले ही डराया धमकाया जाता है फ्रॉम द प्रेडिटर. और फिर बचपन से माँ बाप जब बात नहीं करते इस टॉपिक के ऊपर तो उनके अंदर एक शर्म और कन्फ्यूजन और you know nervousness का एलिमेंट भी एनहांस हो जाता है कि ये तो बहुत बुरी बात है, इस पर तो हमें बात ही नहीं करनी चाहिए। माँ बाप को बच्चों को शुरू से ही कॉन्फिडेंस देना है कि if anything happens with you, चाहे वो अच्छी है या बुरी है, you have to come to me and talk.
अब किसी बच्चे के साथ ये हादसा पेश आता है बैड टच का और वो घर पे आके बता भी देता है, ठीक है, पेरेंट्स को, तो क्या इकदाम करने चाहिए उस वक्त, फ़ौरन क्या रिएक्शन होना चाहिए?
Hmm बैड टच को रिएक्ट uh, करने के कुछ स्टेप्स होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल बच्चे को पहले से ही माँ बाप ने बताया कि बेटा खुदा न खास्ता अगर आपके साथ कोई ऐसा एक्सपीरियंस होता है तो आपने कैसे बिहेव करना है। वहाँ पे छुप कर चुप करके नहीं बैठ जाना, वहाँ पे एकदम से अपने आप को डर महसूस नहीं करना। जैसे ही आपको फील हो कि प्रेडेटर आपके करीब आ रहा है या आपको टच करने की कोशिश कर रहा है, shout, Yes, because जो प्रेडेटर है वो भी उस वक्त अंदर से डरा हुआ होता है।
You have to be loud. Okay,
उसके सामने बच्चा तो बच्चा है, लेकिन अंदर एक खौफ होता है कि ओहो अगर इसने रिटेलिएट कर दिया तो फिर मैं क्या करूँगा। तो उसके उस खौफ को बढ़ाना है, बजाय कि खुद खौफजदा होना है, उस प्रेडेटर के खौफ को बढ़ाना है। तो शाउट करे, हेल्प के लिए you know आवाज़ निकाले, चीखे कि मुझे uh, मुझे हेल्प की ज़रूरत है।
अच्छा,
And very कॉन्फिडेंटली
but वैसे है तो मुश्किल, मगर काउंसलिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि अगर इस तरह के कोई रिएक्शंस या कोई एक्शंस हो जाएँ तो मुझे लगता है बच्चों की तो आवाज़ ही बंद हो जाएगी, तो वो तो एक ट्रॉमे में चले जाएंगे, क्योंकि उन्होंने तो इस तरह की चीज़ को कभी एक्सपीरियंस ही नहीं किया था।
yes, बंद हो जाती है। बिल्कुल। अब देखें ना, ये बच्चे के अंदर जो एक कॉन्फिडेंस पैदा करना या हिम्मत पैदा करनी है, किसने करनी है?
आय हाय हाय हाय,
ये माँ बाप ने ही करनी है।
माँ बाप ने करनी है।
पेरेंटिंग इसीलिए कहते हैं कि बहुत मुश्किल काम है।
आय हाय हाय, बिल्कुल सही कह रही हैं,
एक इंसान का माँ बाप बनना, उसकी परवरिश करना इज़ नॉट दैट ईजी. तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है बीइंग अ पेरेंट।
एग्जैक्टली। बट अब समथिंग हैपेंड, अल्लाह ना करे अल्लाह ना करे, कोई ऐसे कुछ ऐसे बैड टच का कोई रिएक्शन हो गया बच्चे के साथ, then what is the like process, like क्या करना चाहिए नेक्स्ट?
सबसे पहले उसको सपोर्ट प्रोवाइड की जाए इमोशनल एट द पीक, कि if he God forbid has become the victim of a bad touch, तो फिर पेरेंट्स जो हैं वो उसको ऐसे घेर लें जैसे आपके अलावा उसका प्रोटेक्शन वाला कोई बंदा है ही नहीं। उसको हाँ फ़ौरन, मतलब वो आप फिजिकल कंफर्ट दें, उसको हग करें, उसको बताएं बेटा it's it has happened, okay fine, we will deal with it.
मोरल सपोर्ट फौरन उसकी बननी है। अच्छा अच्छा,
उसको ये एहसास ना बताएं, ना उसके सामने बैठ के डिस्कस करें ओहो इसके साथ क्या हो गया। जैसे मैं अक्सर टीवी पे देख रही होती हूँ तो जो डॉक्यूमेंट्रीज़ बन रही होती हैं, जैसे कोई लाइव एंकर जो है वो किसी का इंटरव्यू कर रहा है, अब कोई बच्चा या बच्ची अब्यूज़ का शिकार हुआ हुआ है, पेरेंट एक तरफ बैठा हुआ है, एक तरफ विक्टिम बैठा हुआ है, दरमियान में एंकर बैठा हुआ है और वो क्वेश्चन पे क्वेश्चन करी जा रहा है, आपके साथ किस वक्त हुआ, कैसे हुआ, किसने किया।
इधर भी है उधर भी है।
अब बच्चा ऑलरेडी एक ट्रॉमा में है और आप अपनी उस चीज़ को you know highlight करने के लिए उसको और ज़्यादा तकलीफ में लेके जा रहे हैं।
हाय, अभी थोड़े दिन पहले की बात है, मैंने देखा एक बच्ची थी, उसके साथ इस तरह का कोई ट्रॉमा हुआ, एंड she was hardly मेरे ख्याल से इलेवन ईयर्स ओल्ड, तो वो अस्पताल के बिस्तर पे लेटी हुई थी, ठीक है, उसके तो पेरेंट्स भी सामने नहीं थे, तो वो कोई चाचा या ताया उसके कैमरे के सामने आके बात करते, तो अखबारी रिपोर्टर जो है वो पूरी शक्ल दिखा रहा है उसकी कि बच्ची के साथ ये हुआ, उसने चीख मारी, उसने कहा बचाओ, इस इस तरह के आवाज़।
हम्म जी
ये जो यूट्यूबर हैं, ये जो बकवास घटिया दो टके के वेले फ़ारिग यूट्यूबर है ना, इनको शर्म आनी चाहिए, इनको गैरत आनी चाहिए। उस बच्ची के साथ अगर कोई ज़्यादती हुई है या उसके साथ बैड टच हुआ है तो ठीक है, उसकी इस तरह की स्टोरीज ले लेके अपने थंबनेल गंदे बना के, गंदे गंदे लफ्ज़ों वाले गंदी तस्वीरें लगाकर तो उस बच्ची की ज़िंदगी ख़राब करें। छोटी सी बच्ची, उसके साथ अगर कोई ऐसा ट्रॉमा हुआ भी है तो इस तरह की बकवास अपने सिर्फ चैनल को प्रमोट करने के लिए, अपने इस रेटिंग के लिए, थोड़े से टके के पैसे कमाने के लिए किसी की बच्ची की ज़िंदगी शक्ल दिखा दिखा के ख़राब करें, कल को उसकी शादी नहीं होनी, कल को उससे बड़ा नहीं होना, माशरे को कैसे फेस करेगी, देखे ना।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली। मुझे तो ऐसा लगता है फिज़ा कि ये लोग ताक में होते हैं कि इनको ना, इनको कोई ऐसा चीज़ मिल जाए जिसको ये बढ़ा चढ़ा के लोगों को बताएं और उस ज़िंदगी पर बात करें। आप ये देखें, ये बच्ची जिसका आप जिक्र कर रही हैं, वो ये चीज़ जो फेस कर रही है, ग्यारह साल एक बहुत ट्रिगर्ड एज है इस सब चीज़ का इफ़ेक्ट लेने में। वो जब चार साल पाँच साल बाद मैच्योर होगी तो उसके अंदर कितना खौफ होगा, उसके अंदर कितनी तकलीफ़ होगी।
बिल्कुल। अच्छा, थैंक यू सो मच, क्योंकि।